श्रीश्री रविशंकर की प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ से राममंदर के मुद्दे को लेकर मुलाकात हो सकती है सवाल यह उठ रहा है कि क्या इस मुलाकात से निकल कर आएगा मध्यस्ता के लिए आगे बढ़े हैं श्रीश्री रविशंकर राम मंदिर के मुद्दे पर हमारे साथ एवीपीनियू समवादाता पंकज्जा जुड़ गए पंकज्ज क्या जानकारी मिल रही है कब तक हो सकती है मुलाकात देखिया आज सविरे यहाँ पर जो पांच कालिदास मार का बंगला है मुख मंत्री योगी आदितनात का वहाँ साथे नौ बजे स्रीश्री रविशंकर की मुलाकात होगी सबसे पहले और उसमें इस आयोध्या के फार्मूले को लेकर के बातचीत हो सकती है हलाकि बड़ा पेचीदा मसला है और इसके बाद दोपर एक बजे कुछ मुस्लिम पक्ष से उनकी बातचीत होगी लेकिन उनके आने से यानि लखनव आने से और अयोध्या के फार्मूले पर कुछ बातचीत करने से पहले ही जो अलग-अलग मुसलिम पक्षकार है उन्होंने कहा कि इससे कुछ निकलने वाला नहीं है जैसे मैं बताओं आपको कि सुन्नी सेंटरल वकबोर्ड की तरफ से जो जफर्याब जिलानी है उन्होंने कहा कि उनके पास कोई प्रस्ताव नहीं है वो बातचीत करने आना चाहते हैं तो जब तक कोई प्रस्ताव नहीं इस पर बातचीत हम क्या करें से पहले भी कई बार बातचीत हो चुकी है तो आज तो योगी आदितनाद से मिलेंगे, कुछ मुस्लिम पक्षकारों से मिलेंगे श्रीशी रवी शंकर और उसके बाद कल अयोध्या में अलग अलग लोगों से उनके मिलने की बात है जिसमें की इकबाल अंसारी और साथी निर्मोही अखारे के पक्षकारों से भी वो मिल सकते हैं पंकज्छा जो हमें ये जानकारी दे रहे हैं कि जल्द ही योगी आदितनाद से श्रीशी रवी शंकर की मुलाकात होनी है श्रीची रभी शंकर जो इस मामले में खुदी मद्धस्ता के लिए आगे बढ़े हैं वो कह रहे हैं उन्हें उम्मीद है बाचीत से विवाद सुलत जाएगा आज तक जहां भी हम गए कोई स्थिती बिगडी नहीं है सुधरी नहीं है कोई भी किसी वियशतर पर बाचीत होती है अच्छा है स्वागत यगा मैं सदेवाद को मानता हुरा हूँ कि संगर्स का समाधान होना चाहिए संगर्स को टाला जाना चाहिए अंतिम सब्हाद स्थापित किया जाना चाहिए और वो सफल हो सबकी प्रात्रा है लेकिन हमारी जो मूल मांग है हिंदों का कि राम जन्मव वहुवी सिरफ लाला मंदर के लिए होगा और उसके लिए हमारी तारे स्थर्क हमारे पक्ष में है योगी आदितनात और श्री श्री रवी शंकर की होगी बुलाका जैसी मुलाकात होती है हर जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे ये है एबीबी नियूज आपको रखे आगे